चलो बच्चों, हम लोग आज पता करते हैं जो टॉप के परफॉर्मर्स होते हैं, जिनकी ऑल इंडिया रैंकिंग अंडर थाउजेंड होती है, जिनके मार्क्स 680, 690, 675 इस तरह से होते हैं, ये बच्चे कौन सा कॉलेज चूज करते हैं। तो देखने में आया ज़्यादातर ऐसे स्टूडेंट ऑल इंडिया कोटा के थ्रू एडमिशन लेते हैं। तो आज मैं फर्स्ट राउंड और ज़्यादातर सेकेंड राउंड के बेसिस पे बताने वाला हूं कि थाउजेंड ए I R वाले बच्चे कहाँ पे अपनी चॉइसेस को रखते हैं, कौन सी सीट वो लेते हैं, कौन सा MBBS कॉलेज उनको अलॉट हुआ है, ये मैं आपको डिस्कस करने वाला हूँ डिटेल में। तो चैनल में अगर पहली बार आए हैं तो आप इस सब्सक्राइब कर लीजिएगा चैनल को, वीडियो पसंद आए लाइक करिएगा और कमेंट भी करिएगा और बताइएगा आपको किस पे वीडियो चाहिए, क्योंकि मैं अब हर दिन एक ना एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको दूंगा जिससे आपकी नॉलेज बढ़ेगी। और आप अगर पेरेंट हैं तो अपने बच्चे को गाइड कर सकते हैं, बच्चे हैं तो आप एम कर सकते हैं। तो सबसे ज़्यादा डिमांड आपको पता ही किसका होने वाला है टॉपर का, AIIMS new Delhi. AIIMS new Delhi में जाने के लिए मुझे तो लगता है कभी-कभी लक फैक्टर आ जाता है, क्योंकि 720 स्कोर करते हो, 715 स्कोर करते हो तब जाके ये मिलता है। और getting 100% marks somewhere you know luck भी काम करता है, क्योंकि इस 21 लाख जो बच्चे अपीयर करते हैं NEET में उसमें लगभग सेम कैलिबर के होते हैं। किसी का एक क्वेश्चन गलत हुआ तो 715 पे आ गया, दो गलत हो गया 710 पे आ गया आउट ऑफ 720, तो दस, 710 आते आते आपसे छूट गया अगर अब आप जनरल अनरिजर्व के हो तो। तो सबसे पहला चॉइस ऑब्वियस चॉइस है AIIMS New Delhi, second Maulana Azad MedicalCollege, third Vardhman Mahavir MedicalCollege, fourth Atal Bihari MedicalCollege. मैं ये सारे आपको बता रहा हूँ टॉप ए I R ने जो सेलेक्ट किया, इसका मैंने पूरा लिस्ट बनाया है। S M S MedicalCollege Jaipur भी बहुत ऊपर हाई रैंक्ड है, लेडी हार्डिंग Delhi का हाई रैंक्ड है। बाहर के लोगों के लिए मैं डी यू कोटा नहीं बता रहा हूँ, Delhi यूनिवर्सिटी कोटा नहीं बता रहा हूँ और I P quota. JIPMER Puducherry, university college of medical sciences Delhi, यानी आप देख सकते हो टॉप 10 में Delhi के 1 2 3 4 5 6 कॉलेज टॉप 10 में तो Delhi के ही हैं। तो university college of medical sciences new Delhi, AIIMS Bhubaneswar बहुत हाई रैंक पे कॉलेज है, नाइन्थ चॉइस है मेरी लिस्ट में ये। जीएमसी एंड हॉस्पिटल चंडीगढ़, ये भी बहुत अच्छा हाई रैंक कॉलेज है, ये 10वें रैंक पे है मैंने रखा है। AIIMS Jodhpur, AIIMS Bhopal, then AIIMS Patna, ये कोई जरूरी नहीं है कि रैंकिंग हो, स्टूडेंट ऊपर से जो पिक किए उनका है। हो सकता है कि एम्स पटना केवल 2 लोगों ने पिक किया और बाकी नीचे पिक किया हो, लेकिन सीक्वेंस में आ गया है, तो ये प्योरली रैंकिंग को रिप्रेजेंट नहीं करता है। मद्रास MedicalCollege चेन्नई, उसके लिए भी काफ़ी डिमांड आई। AIIMS Nagpur, AIIMS Rishikesh, Bangalore medical college and research institute Bangalore, institute of medical sciences BHU, Indira Gandhi MedicalCollege Shimla, काफ़ी डिमांड है इसकी भी। Lokmanya Tilak MedicalCollege Mumbai, KGMU Lucknow और एनडीएमसी MedicalCollege Delhi. तो ये 21 कॉलेजेस का मैंने लिस्ट बनाया है आपके सामने, 22 कॉलेजेस मैंने इंक्लूड कर लिए हैं जो हज़ार AIR वाले बच्चों ने इसको प्रेफर किया, चूज़ किया। और मैं थोड़ा सा, मेरे पास सीक्वेंस भी है। सेकेंड राउंड में सिक्सटीएथ रैंक वाले बच्चे ने मौलाना आज़ाद चूज़ किया, 87 वाले ने VMMC चूज़ किया, 113 वाले ने Atal Bihari Vajpayee medical college doctor Ram Manohar Lohia new Delhi choose किया, 128 ऑल इंडिया रैंक वाले बच्चे ने SMS medical college Jaipur choose किया, 170 वाले ने Atal Bihari medical college doctor Ram Manohar new Delhi, 194 SMS Jaipur, 203 lady Hardinge. तो ये सारा सीक्वेंस था जिसको मैंने आपको बताया। तो इस तरह से आप अगर इन टॉप के कॉलेज में पढ़ना चाहते हैं तो अपनी रैंक को आपको इंश्योर करना पड़ेगा कितने में, ऑल इंडिया 1000 रैंक पे। और 1000 रैंक लाना वाले बच्चे के पास बहुत clear cut motto, clear cut study, बहुत अच्छा यूनिक प्लानिंग होना चाहिए। प्रेशर तो फ्री होना चाहिए बच्चा, प्रेशर लेके कोई रैंक वैंक नहीं ला पाता। You should know how to get rid of all the pressures. ये प्रेशर लेके, टेंशन लेके आप नहीं कर सकते। इंजॉय करो पढ़ने में, अगर इंजॉय कर पा रहे हो तो आपका सिलेक्शन अच्छी रैंक से होगा। पढ़ने में इंजॉय नहीं करोगे तो दिक्कत में आ जाओगे, बता रहा हूँ मैं आपको। So thank you very much, bye bye. और बताइए क्या और वीडियो चाहिए आपको, उस पर वीडियो बना के आपको दूंगा। Thank you very much, bye bye.